हेलो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं set theory की एक्सरसाइज 1.5 NCERT क्लास 11th। इसके पहले हमने 1.4 तक का सोल्यूशन दे दिया है, वो आप देख लीजिएगा। set theory का कॉन्सेप्ट बता दिया है। अब जरा समझिएगा, यहाँ पर एक आपको पढ़ाया गया है कि यूनिवर्सल सेट होता है। यूनिवर्सल सेट होता है यानी कोई भी सेट एक बहुत बड़े सेट का पार्ट होता है। जैसे आपने इंग्लिश वॉवेल्स का आपको सेट चाहिए, आपने ए ई आई ओ यू से निकाला, तो कहाँ से निकाला आपने? A B C D E F G उसमें निकले पंडित जी, मतलब पूरा आपने निकाला ए से जेड तक, तो वो यूनिवर्सल सेट है। और मैं मान लेता हूं कि यूनिवर्सल सेट जो आपका निकला वो A B C up to Z है, मान लेते हैं। और एक सेट आपके पास ए है वॉवेल्स का set A E I O U, तो यानी कि जो बचा होगा इसका पार्ट जो इस सेट में नहीं है वो क्या होगा? वो इसका कॉम्प्लीमेंट होगा। तो हम बात करने जा रहे हैं complement of set. Complement of set यानी यूनिवर्सल सेट के वो एलिमेंट जो किसी सेट में ना हो, यानी जो बचे हुए एलिमेंट हैं वो उसके कॉम्प्लीमेंट होंगे। जैसे सेट ए ये है और कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट ये निकालेंगे तो आप लिखेंगे x such that x is a consonant, consonant of English alphabet, English alphabet. तो इंग्लिश अल्फाबेट का जो कॉन्सोनेंट होता है वो इसका जो है वो complementary set होगा। ठीक है, बस यही एक्सरसाइज में है। जैसे मैं एक एग्जांपल और लेता हूं, जैसे मैं एक यूनिवर्सल सेट ले लूं वन टू टेन, एक यूनिवर्सल सेट लेता हूं one to ten, one two three four up to ten, और एक सेट ए निकालें इवन नंबर का दो चार छह आठ दस, और आपको कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए चाहिए, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए, तो उसको हम लिखेंगे ए डैश। होगा क्या? इवन नंबर एक तीन पांच सात नौ, इवन नंबर को छोड़ करके जो एलिमेंट होंगे वो इसके, एक सेकंड, वो इसके कॉम्प्लीमेंट होंगे। तो ये कॉम्प्लीमेंट का कंसेप्ट होता है। अब इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? देखिए, अगर मैं प्रॉपर्टीज की बात करूं, पहला, अगर मैं ए और ए डैश दोनों का यूनियन निकाल देता हूं तो यूनियन में हमने क्या बताया था कि भाई सबको मिला कर रख दो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, फिर यू मिल जाएगा। यानी ए और ए डैश का यून, जो यूनियन होता है वो यूनिवर्सल सेट मिलेगा। ये यूनियन है, ये यूनिवर्सल सेट है, ये ध्यान रखिएगा। दूसरा, अगर मैं ए और ए डैश का इंटरसेक्शन निकालूं तो इंटरसेक्शन में क्या होता है, जो दोनों में कॉमन होता है, कॉमन तो कुछ है नहीं, तो ये आपका फाई बनेगा। तीसरा, एक de Morgan's law है, de Morgan's law. De Morgan साहब ने कहा अगर ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालें, डैश निकालें, तो ये फॉर्मूला होता है A complement intersection B complement. और अगर ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालें तो ये होता है A complement union B complement. ये वेरिफिकेशन के लिए बहुत आते हैं। A union B complement is equal to A complement intersection B complement और ए इंटरसेक्शन बी डैश बराबर A dash union B dash. ये de Morgan's law है, ठीक है। अच्छा, चौथी प्रॉपर्टी समझिएगा, अगर मैं इस कॉम्प्लीमेंट का फिर कॉम्प्लीमेंट निकाल दूं तो वही सेट दोबारा निकल जाएगा, ठीक है। पांचवी बात, फाई में कोई एलिमेंट नहीं होता और फाई का अगर कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो सभी एलिमेंट यूनिवर्सल सेट के आपको मिल जाएंगे। अगली बात, यूनिवर्सल सेट में सभी एलिमेंट होते हैं तो अगर उसका कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो कुछ नहीं बनेगा, फाई मिलेगा। तो ये कुछ कॉम्प्लीमेंट सेट की प्रॉपर्टीज होती हैं, उन्हें याद कर लीजिए, समझ लीजिए, याद न कर लीजिएगा। अब मैं इन कॉम्प्लीमेंट सेट को आप अगर वेन डायग्राम में दिखाना चाहें तो कैसे दिखाएंगे, जरा समझने की कोशिश करिएगा। Complementary set in Venn diagram, और वेन डायग्राम में जो हम दिखा रहे हैं वो इस एक्सरसाइज का आपका शायद पांचवा क्वेश्चन भी है, ये ध्यान रखिएगा। तो पांचवा क्वेश्चन भी साथ हो रहा है। complementary set जब क्वेश्चन बताएंगे वही बताएंगे, ठीक। एक्सरसाइज 1.5 का पहला क्वेश्चन देखिए। एक यूनिवर्सल सेट दिया हुआ है, एक यूनिवर्सल सेट दिया हुआ है one two three four five six seven eight nine, और एक सेट ए दिया हुआ है वन टू थ्री फोर, एक सेट बी दिया हुआ है दो चार छह आठ, एक सेट सी दिया हुआ है तीन चार पांच छह, और आपसे बहुत कुछ निकलवा रहा है। पहला तो आपसे निकलवा रहा है ए डैश, दूसरा आपसे निकलवा रहा है बी डैश, तीसरा आपसे निकलवा रहा है ए यूनियन सी डैश, चौथा आपसे निकलवा रहा है ए यूनियन बी डैश, पांचवा आपसे निकाला रहा है कि ए डैश का डैश, और छठा आपसे निकलवा रहा है बी माइनस सी डैश। जरा समझिएगा। अब पहले पहला पार्ट लेते हैं। ए आपको मालूम है, ए डैश क्या होता है, यू माइनस ए। यू के वो एलिमेंट जो ए में ना हो, मतलब एक है, दो है, तीन है, चार है, तो क्या बचेगा, पांच छह सात आठ नौ। ये ए डैश निकल आया। बी डैश पे आते हैं। बी डैश क्या होगा, यू माइनस बी, यानी यू के वो एलिमेंट जो बी में ना हो। बी में है दो चार छह आठ, तो दो चार छह आठ हटा दो, तो क्या बचेगा, एक तीन पांच सात नौ। ये आपका बी डैश निकला। ये दूसरा पार्ट हो गया। तीसरा पार्ट देखिए, तीसरे पार्ट में पहले तो आपको बी यूनियन सी निकालना पड़ेगा। ऐसा करते हैं कि यहां लगा देते हैं, सभी पार्ट हमने नोट कर लिए। तीसरे पार्ट में पहले तो आपको ए यूनियन सी निकालना पड़ेगा। ए यूनियन सी क्या होता है, ए यूनियन सी मतलब होता है ए और सी को मिला दीजिए सभी एलिमेंट, तो एक दो तीन चार पांच छह, और अब आप ए यूनियन सी का डैश निकाल दो, यानी कि यूनिवर्सल सेट के वो एलिमेंट जो ए यूनियन सी में ना हो, तो एक दो तीन चार पांच छह तो वही है, तो सात आठ नौ, ठीक है, ए यूनियन सी डैश हो गया। अब पांच चौथे पार्ट में पहले ए यूनियन बी निकालना पड़ेगा। चौथे पार्ट में पहले निकालो A union B. A union B मतलब ए और बी को मिला दो, ए और बी को मिला दो, एक दो तीन चार छः आठ। अब आपको निकालना है ए यूनियन बी का डैश, <clears throat> मतलब यूनिवर्सल सेट की वो एलिमेंट जो ए यूनियन बी में ना हो, एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच नहीं है, छह है, सात नहीं है, आठ है, नौ नहीं है। तो ये हो गया ए यूनियन बी का डैश। ठीक है, इसको नोट करते रहिएगा, हम रब करते जाएंगे। इसके बाद पांचवा पार्ट क्या कह रहा है, देखिए पहले तो आपने ए डैश निकाला था। ए डैश क्या था, यू के वो एलिमेंट जो ए में ना हो, एक दो तीन चार छोड़ के, यानी पांच छह सात आठ नौ। फिर कह रहे हैं आप ए डैश का डैश निकालो, मतलब यू के वो एलिमेंट जो ए डैश में ना हो, तो फिर वही आएगा एक दो तीन चार। तो ए डैश का डैश अभी हम बता भी चुके हैं कि वो खुद का सेट आपको मिलेगा। छठा पार्ट क्या कह रहा है, पहले बी माइनस सी निकालो। बी माइनस सी क्या होता है, बी के वो एलिमेंट जो सी में ना हो, दो सी में नहीं है तो दो आएगा, चार सी में है, पाँच छह सी में है, आठ, दो और आठ हो गया। और आपको बी माइनस सी डैश निकालना है, क्या होता है, यू के वो एलिमेंट जो बी माइनस सी में ना हो, क्या है नहीं, एक नहीं है, दो है, तीन चार पाँच छः सात नौ। तो ये पहले पार्ट के सभी, पहले क्वेश्चन के सभी पार्ट हो गए। बहुत अंदर तक नहीं गए क्योंकि जनरल लॉजिक है, आप जानते हैं इसके बारे में। ये पहला क्वेश्चन हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या बता रहा है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है, <clears throat> बहुत सारे पार्ट हैं, ग्यारह पार्ट इसमें। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि take the set of natural number as a universal set, यानी यूनिवर्सल सेट जो आपका है वो नेचुरल नंबर है, एक दो तीन टिक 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 टिक, बहुत सारे एलिमेंट, अरबों खरबों खरबूज कह सकते हैं। और write down the complement of the following set, इन सभी के कॉम्प्लीमेंट लिखिए। तो अलग अलग पार्ट समझिएगा। पहला पार्ट ये कह रहा है कि x such that x is an even natural number, even natural number, even बोले तो सम संख्याएं जो दो से कट जाएं। तो अगर इसका कॉम्प्लीमेंट लिखेंगे तो क्या होगा, चाहे तो स्टेटमेंट लिख दो और चाहे तो आप नंबर भी लिख सकते हैं। ऑड लिखना पड़ेगा one three five seven and so on. भाई ये आपका क्या दिया है, ये इवन बोले तो दो चार छह आठ एंड सो ऑन, तो जो बचेंगे ऑड वाले वो ए डैश हो जाएंगे। तो आप चाहे तो स्टेटमेंट लिख दो और चाहे इस प्रकार से पूरे एलिमेंट लिख दो, लिख सकते हैं आप। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, x such that, second part ये फर्स्ट हो गया, सेकेंड पार्ट इसी में हम बढ़ा देते हैं। सेकेंड पार्ट कह रहा है x such that x is an odd natural number, तो ऑड का मतलब ये ए दिया है वन थ्री फाइव, ये नहीं दिया है, और आपको ए डैश निकालना है। तो ए डैश में क्या आएगा, इवन नंबर दो चार छह, ये ए डैश निकल आया। ये सेकेंड पार्ट हो गया। थर्ड पार्ट देखिए क्या कह रहा है, थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट कह रहा है कि x such that x is a positive multiple of three, x such that x is a, ये थर्ड पार्ट है, positive multiple of three. Positive multiple of three का मतलब क्या होता है, तीन का जो टेबल होता है, तीन दूनी छह, तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, टिक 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 टिक। तो ए डैश कैसे निकालेंगे, तो आप केवल तीन के मल्टीपल हटा दो। तो इसको कई तरीके से आप कर सकते हैं। देखो x such that x belongs to natural number और x is not equal to three n where n belongs to natural number. Three n नहीं होना चाहिए, यानी एन को वन रखेंगे तो वन नहीं, थ्री नहीं होना चाहिए, एन को टू रखेंगे तो सिक्स नहीं होना चाहिए। ऐसे भी लिख सकते हो, और चाहो तो आप एक दो तीन हटा दो, चार पाँच छह हटा दो, सात आठ, इस प्रकार से लिखने में कंफ्यूजन यह है कि पंद्रह होगा कि नहीं होगा आप नहीं जानते, तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है। ठीक है, इसके बाद आते हैं फोर्थ पार्ट। ये थर्ड पार्ट है, नोट करते रहिएगा, हम रब करते रहेंगे। फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है, x such that x is a prime number, prime number अभाज्य संख्याएं। तो अगर ए डैश निकालेंगे तो आप लिखेंगे x such that x is a composite number, composite number, लेकिन एक लफड़ा हो जाएगा, कंपोजिट नंबर में वन नहीं आता, प्राइम नंबर में वन नहीं आता, तो एंड वन लिख दो, एंड वन, वन आल्सो, ऐसे लिख सकते हो। या आप चाहो तो जो प्राइम नंबर ना हो, प्राइम नंबर क्या होते हैं, अब दिक्कत प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो हम सब नहीं जानते, यानी हमको चेक करना पड़ता है ना, तो आप कंपोजिट नंबर एंड वन ऐसे लिख दो, ज्यादा बेहतर रहेगा। तो ये क्वेश्चन नंबर, ये हम थर्ड बता रहे हैं, क्या क्वेश्चन नंबर लगता है सेकंड फर्स्ट के बाद ये थर्ड आ गया, ये थर्ड क्वेश्चन है, सॉरी ये थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड पार्ट है, थर्ड क्वेश्चन है, सेकंड पार्ट कहीं गायब हो गया है। अब जरा देखिए इसका नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट पार्ट है इसका फिफ्थ पार्ट, ये थर्ड क्वेश्चन चल रहा है। फिफ्थ पार्ट कह रहा है कि x such that x belongs, x is a belongs to n and divisible by three and five, divisible by three and five, यानी वो तीन से डिवाइड हो एंड फाइव से डिवाइड हो, तीन से भी डिवाइड हो और फाइव से भी डिवाइड हो, मतलब तो आप लिख दो कि x सच दैट ये ए हो गया, तो ए डैश कैसे लिखेंगे, इसी भाषा में लिख दो x belongs to natural number and not divisible by three and five, not divisible by three and five, बस लिख दीजिए। तो नंबर तो लाखों होंगे, कहां तक लिखेंगे आप। इसका सिक्स पार्ट देखिए, सिक्स पार्ट कह रहा है कि a is equal to x such that x is a perfect square number, perfect square number, जो नंबर परफेक्ट स्क्वायर हो, जैसे 25 5 का स्क्वायर है, 36 6 का स्क्वायर है, यानी जो नंबर परफेक्ट स्क्वायर ना हो वो नंबर हो जाएगा। तो यानी कि ये ऐसे लिखा हुआ है x सच दैट, नहीं डायरेक्ट लिख दो, ए डैश क्या होगा, x such that x is not a perfect square number, जो परफेक्ट स्क्वायर ना हो स्क्वायर नंबर। जैसे आप 1 तो हो जाएगा, जैसे 2 है किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता, किसी ऐसे नेचुरल नंबर का स्क्वायर करने पर 2 नहीं आएगा। 3 है किसी नंबर नेचुरल नंबर का स्क्वायर करने पर 3 नहीं आएगा। 4 2 का स्क्वायर करने पे आ जाएगा, तो 4 यहां पर होगा, 4 यहां पर नहीं होगा। तो स्टेटमेंट जैसे लिखा एज इट इज आप लिख दीजिए उसको नॉट करके, लेकिन समझना पड़ेगा। सेवेंथ पार्ट क्या कह रहा है, सेवेंथ पार्ट इसी में कर लेते हैं। Seventh part, x such that x is a perfect cube number, जैसे 8 है 2 का क्यूब होता है, तो ए डैश क्या होगा, x is not the perfect cube number, जो परफेक्ट क्यूब नंबर ना हो, ये सेवेंथ पार्ट हो जाएगा। एट्थ पार्ट क्या कह रहा है, थर्ड का एट्थ पार्ट, बहुत जल्दी बता रहे हैं क्योंकि बहुत टेक्निकल चीज नहीं है, छोटी छोटी बातें हैं। एट्थ पार्ट, एट्थ कह रहा है a is equal to x such that x plus five is equal to eight. Actually इसको हम सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू आएगी 3, यानी कि आपको a डैश निकालना है तो आप लिखेंगे x such that x belongs to natural number and x is not equal to 3, यानी आप सभी नेचुरल नंबर लिखिए लेकिन वो 3 के इक्वल वो नहीं होना चाहिए, तो 3 को छोड़ के जितने भी एलिमेंट होंगे वो a डैश में आ जाएंगे। ठीक है, नाइन्थ पार्ट क्या कह रहा है आपसे, नाइन्थ कह रहा है a is equal to x such that two x plus five is equal to nine. अगर यहां से x की वैल्यू निकालेंगे तो 5 जाएगा उधर, 2 4 2 आएगा, ये 2 आ गया, तो आप क्या लिखेंगे a डैश, तो आप लिखेंगे x such that x belongs to natural number and x is not equal to 2, 2 नहीं होना चाहिए और कोई नंबर ये हो सकता है। दसवां पार्ट क्या कह रहा है, a is equal to x such that x is greater or equal to 7, 7 या 7 से बड़ा नंबर, तो 7 से छोटे नंबर क्या हो जाएंगे a डैश, तो a डैश क्या होगा x such that x is less than 7 and x belongs to natural number, यानी यहां पर 7 इक्वल टू नहीं कर सकते हैं क्योंकि इक्वल टू 7 हमारे उस पार्ट में आ चुका है। ये दसवां हो गया। ग्यारहवां पार्ट क्या कह रहा है, ग्यारहवां कह रहा है कि A is equal to x such that x belongs to natural number and two x plus one is greater than ten. देखो two x plus one is greater than ten, इसका मतलब समझिएगा x such that x belongs to N and one को उधर ले जाओ नाइन, इसको सॉल्व करो तो नाइन बाई टू आएगा, यानी x greater than four point five, यानी चार दशमलव पांच से बड़ा नेचुरल नंबर, पांच से स्टार्ट को पांच छह सात आठ, तो आप जब ए डैश निकालोगे तो एक दो तीन चार लिख दोगे, एक दो तीन चार इसमें होंगे और सब उसमें आ जाएंगे। तो ये आपका थर्ड क्वेश्चन नंबर है। इसका सेकंड देख लीजिए, क्योंकि सेकंड क्वेश्चन शायद हम थर्ड स्टार्ट कर दिया। <clears throat> देखिए सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि यूनिवर्सल सेट जो है U is equal to A B C D E F G H, तो इसमें सेट दिया है, पहला ए दिया है A B C, tumble down D, the cat in the cupboard can't see me, ये एक पोएम थी। बी दिया है D E F G, C दिया है ए सी ई जी और डी दिया है एफ जी एच ए। अब कह रहा है इन सबके कॉम्प्लीमेंट निकालो, निकाल लो। यहां से ए डैश क्या निकलेगा, ए बी सी छोड़ दो, D E F G H, यहां से बी डैश निकाल लो, यहां से सी डैश निकाल लो, यहां से डी डैश निकाल लो, निकाल लोगे, इनको छोड़ दो, यूनिवर्सल सेट की वो एलिमेंट जो इसमें हो वो आपके हो गए, ठीक है। इसके बाद अभी हम de Morgan's law बता रहे थे, उसको वेरीफाई करने के लिए फोर्थ क्वेश्चन बता रहा है। देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा समझें। यूनिवर्सल सेट दिया है एक से लेकर के नौ तक, यूनिवर्सल सेट दिया है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और एक सेट ए दिया है दो चार छः आठ, और एक सेट बी दिया है दो तीन पाँच सात। तो पहला कह रहे हैं कि A union B dash is equal to A dash intersection B dash निकालो। पहले तो ए डैश निकाल लेते हैं। ए डैश क्या निकलेगा, एक तीन पाँच सात नौ, और यहां से बी डैश क्या निकलेगा, यू के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, एक नहीं है, दो है, तीन है, चार नहीं है, पांच है, छह नहीं है, सात है, आठ नहीं है, नौ नहीं है। अब देखो इसको प्रूफ करना है, पहले एल एच एस लेते हैं। एल एच एस में पहले ए यूनियन बी निकालो। ए यूनियन बी मतलब इन दोनों के कंबाइंड एलिमेंट, सबको कंबाइंड कर दो, दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब ए यूनियन बी डैश निकालो, क्या होता है? यूनिवर्सल सेट के वो एलिमेंट जो ए यूनियन बी में ना हो, एक नहीं है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ नहीं है, तो ये एल एच एस आ गया। अब जरा आर एच एस में आ जाओ। आर एच एस में ए डैश बी डैश पहले से निकाल चुके हैं आप। अब आप इनका केवल इंटरसेक्शन निकाल लो, क्या कॉमन है? एक कॉमन है, नौ कॉमन है, एक कॉमन नौ। क्या देख रहे हैं आप कि L H S R H S equal है, तो आप लिखेंगे L H S is equal to R H S. ये de Morgan's law का पहला प्रूफ है, ठीक है। सेकंड प्रूफ देखिए क्या कह रहा है। सेकंड प्रूफ क्या कह रहा है देखिए ध्यान से। <clears throat> सेकंड प्रूफ कह रहा है कि ए इंटरसेक्शन बी डैश बताओ, प्रूफ करो, is equal to A dash union B dash. अब इसका एल एच एस लेते हैं, पहले ए इंटरसेक्शन बी निकालते हैं। क्या होता है? ए और बी में जो कॉमन हो, दो कॉमन है, तीन नहीं है, चार नहीं है, बस दो कॉमन है, <clears throat> दो हो गया। और ए इंटरसेक्शन बी डैश क्या होगा? यू के वो एलिमेंट जो ए इंटरसेक्शन बी में ना हो, तो दो को छोड़ के सब होंगे, यानी एक तीन चार पांच छह सात आठ एंड नौ। अब A dash union B dash निकालो, इसके कंबाइंड एलिमेंट लिख दो, एक दो छोड़ के एक दो, दो है नहीं, एक तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो एक तीन चार पांच छह सात आठ नौ। क्या देख रहे हैं कि A intersection B dash is equal to A dash union B dash. <clears throat> तो ये आपका फोर्थ क्वेश्चन हो गया, ठीक है। समझ में आ रहा होगा, वो टफ नहीं है, टेक्निकल चीज थोड़ा याद करने वाली है कि कॉम्प्लीमेंट क्या होता है बस। जरा फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है कि इन सबके लिए वेन डायग्राम बनाओ। जो सब ड्रामा आपने बताया है इन सबका वेन डायग्राम बनाइए। देखो ध्यान से फिफ्थ का क्वेश्चन जरा सम-, समझने की कोशिश करिएगा कि वेन डायग्राम बनेगा कैसे। देखो ये आपका समझ लोगे तो समझ में आ जाएगा, ये आपका यूनिवर्सल सेट है, ठीक है। ये ए है, ये ए है, तो इसके बाहर का जो पार्ट होगा पूरा वो क्या होगा, ए डैश हो जाएगा पक्का। अच्छा, ये यूनिवर्सल सेट है, ये बी है, तो इसके बाहर का पार्ट क्या होगा, बी डैश हो जाएगा पूरा, ठीक है। अब ऐसा करते हैं, पहला पार्ट देखिए क्या कह रहा है। पहला पार्ट आप जो करने जा रहे हैं ये अलग से बनाए रखिएगा, ये यू है, ये ए है, ये बी है, कुछ कॉमन भी हो सकता है। तो ये तो अंदर का पार्ट हो गया, तो इसको कहते हैं ए यूनियन बी। इसको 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 मिला के क्या बनता है, ए यूनियन बी। और इसके बाहर का जो पार्ट है, ये बाहर का पार्ट, ये क्या बताएगा, जो ए यूनियन बी में नहीं है, तो इस वाले पार्ट को क्या कहेंगे, ए यूनियन बी डैश, ठीक है। अब जरा समझिए, ये तो आ गया। अब यहां पे आइए, देखो अगर इन दोनों को मिला दें आप, यानी कि देखिए ध्यान से, ये ए है, ए के बाहर का जो पार्ट है वो ए डैश है, ये बी है और बी के बाहर का पार्ट जो है वो बी डैश है। दोनों में कॉमन क्या है? दोनों में कॉमन है जो दोनों के बाहर है, और दोनों के बाहर कितना है, ये सब दोनों के बाहर है कि नहीं है, ये दोनों के बाहर है। तो ये वाला पार्ट क्या बताएगा, A dash intersection B dash. तो ये ए यूनियन बी डैश है और ये A dash intersection B dash है। ध्यान से देखिए दोनों सेम आ रहे नहीं आ रहे, तो एक तरीके से ये de Morgan's law को हम प्रूव भी कर लिए, ठीक है। अब देखिए ये हो गया, समझ के करिएगा, टफ नहीं है क्योंकि यह डायग्राम थोड़ा सा गंदा बना हुआ है, अब गंदा हम बनाते हैं तो क्या करें। अब देखिए इसका तीसरा पार्ट देखिए, ए इंटरसेक्शन बी डैश। देखो ये ए है और ये बी है, ये ए है, ये बी है, और ये वाला पार्ट है ए इंटरसेक्शन बी। अगर मैं इसको छोड़ दूं तो इसके बाद जितना भी पार्ट होगा, जितना भी पार्ट होगा, केवल ये बीच वाला पार्ट छोड़ के ये वाला पार्ट, जितना भी पार्ट होगा ये सब, ये सब ए इंटरसेक्शन बी डैश होगा नहीं होगा, यानी ये होगा ए इंटरसेक्शन बी डैश, ये बाहर का पार्ट। समझ में आ गया। अच्छा अब यहां पे आइए, ये ए है, ये बी है, ये ए है, ये बी है। ए को छोड़ के जो पार्ट है वो बी ए डैश है, और बी को छोड़ के जो पार्ट है वो बी डैश है। और अगर ए डैश बी डैश का आप यूनियन निकालेंगे तो ये वाला पार्ट आपको फिर मिल जाएगा।
ये वाला पार्ट, तो ये हो जाएगा A dash union B dash. तो दोनों पार्ट, ये ए इंटरसेक्शन बी डैश है, ये दोनों पार्ट सेम आएंगे, ठीक है। तो ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन वेन डायग्राम है। अब जरा सिक्स पे आइए, इसको जरा आप ध्यान से बनाइएगा तो समझ में आ जाएगा। अलग-अलग कलर यूज करोगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, अगर एक ही कलर यूज करोगे, जैसे हमारे पास मजबूरी है कि हम रेड से भी लिखते हैं तो कैमरे में ब्लैक ही आता है। सिक्स क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। सिक्स क्वेश्चन कहता है U is the set of all the triangles in the plane of all the triangles which at least one angle is different from 60। यानी कि ये यूनिवर्सल सेट कह रहा है कि x such that x is a set of all the triangles, all triangles in plane having one angle at least different from 60, different from 60 degree. यानी कि अगर एक एंगल कम से कम 60 से अलग है तो यहां पर होगा, एक एंगल 60 से अलग हो, दो अलग हो अच्छी बात है, तीनों हो अलग बात है। यानी अगर 60 एंगल है तो इसके अंदर नहीं होगा, एक भी एंगल 60 है तो इसके अंदर नहीं होगा, ठीक है। तो इसका मतलब अगर आपसे यू, सॉरी, अगर आपका एक एंगल डिफरेंट 60 है, यानी दो 60 है एक कुछ और है, वो तो नहीं चलेगा, एक 60 है एक 40 है एक कुछ और है तो इसमें आ जाएगा, लेकिन सभी 60 होंगे तो इसके अंदर नहीं आएगा। इसका मतलब यू डैश क्या होगा, ये ए है आपका, ये यू है आपका। तो what is U is the set of all the triangles, ये ए है सॉरी, और यू है set of all the triangles, all triangles, ये सभी सेट हैं और इसमें वो वाले ट्रायंगल हैं जिनका कम से कम एक एंगल 60 से डिफरेंट है। दो एंगल डिफरेंट हो तो अच्छी बात, तीनों डिफरेंट हो तो अच्छी बात है, लेकिन अगर तीनों 60 होंगे तो इसमें नहीं आएगा। तो ए डैश क्या होगा, x such that x is an equilateral triangle, equilateral triangle, यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल जो आएगा वो इसमें आएगा। फिर समझिएगा, ये कह रहे हैं कि अगर किसी ट्रायंगल में कम से कम एक एंगल 60 से डिफरेंट होना चाहिए, कम से कम एक तो डिफरेंट हो, यानी तीनों 60 नहीं हो सकते, और तीनों 60 होंगे तो वो इसमें नहीं होगा, उसमें नहीं होगा तो वो ए डैश में आएगा। सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए यूनियन ए डैश, अभी हम बता चुके हैं यू होता है, phi dash, phi dash A होता है और इंटरसेक्शन ए करेंगे तो ए आएगा। अगर ए और ए डैश का इंटरसेक्शन करेंगे तो कुछ नहीं आएगा, अगर यू डैश इंटरसेक्शन ए करेंगे तो देखो यू डैश फाइव होता है, ठीक है, और ए के साथ करेंगे तो फाइव आएगा। तो ये कंसेप्ट है, ये एक्सरसाइज 1.5, इसको लगा लीजिएगा, क्योंकि बहुत इजी है इसलिए बहुत जल्दी हमने बताया है। Okay, next in the next video, thank you.